नमस्कार साथियों, मैं Avnish Chauhan और आज लगभग 25 दिन यहाँ पे harvesting के लिए बचे हैं, जो कि एक परफेक्ट टाइम है सारी वेराइटीज़ में जो फ़र्क है उसको देखने के लिए। जितनी भी वेराइटीज़ इसमें जो कलर डेवलपमेंट का जो डिफरेंस है वो आप क्लियरली अभी देख सकते हैं। ये हमारी सेल्फ इंपोर्टेड वेराइटीज़ और बिल्कुल ओरिजिनल वेराइटीज़ है, तो इसमें आप एग्जैक्टली फ़र्क आप देख सकते हैं कि इन वेराइटीज़ में क्या फ़र्क है इस स्टेज पर। हम सबसे अर्ली कलर वेराइटी से लेट कलर की तरफ को जाएंगे, तो ये सेमी स्पर वेराइटीज़ की सबसे अर्ली कलर वेराइटी है जेड वन। ये चारों तरफ से लाल हो चुकी है। इसके बाद जो वेराइटी है वो है किंग रॉट। जो किंग रॉट है वो इस स्टेज पे ये देखिए, इसमें हल्की हल्की स्ट्रिप्स दिख रही है और अंदर से अगर हम देखें तो ये बिल्कुल अभी हरी है। एक हफ्ते का इसमें कलर का डिफरेंस है। और ये जो वेराइटी है ये है मैमा मास्टर बाई चौरासी, जो 2018 में इंपोर्ट हुआ था। ये थोड़ा सा उसके ज़्यादा हाइट के लिए ये आप देख सकते हैं, इसमें भी चारों तरफ स्ट्रिप्स दिख रही है। ये फ़र्क है सारी डिलीशियस वेराइटीज़ में जो आप harvesting से लगभग 20-25 दिन पहले देख सकते हैं। जितनी अर्ली कलर वेराइटी है वो उतनी लो हाइट के लिए, और जितनी लेट कलर वेराइटी है वो थोड़ी हाइट के लिए जाएगी, क्योंकि इसमें साइज़ अच्छा आता है। और ये एडम है जो कि आर डी इलेवन, एडम और स्कारलेट टू, जो सबसे हाई कलर स्टेन्स है और प्रॉपर स्पर टाइप है। ये आर डी इलेवन है, एक स्पर टाइप वेराइटी जो कि लास्ट ईयर हमने इंपोर्ट की थी। तो इसमें काफ़ी बहुत लो ग्रोथ है। ये 106 पे लगा हुआ है और उसके बाद भी इसकी जो ग्रोथ हैबिट है वो बहुत ज़्यादा लो है। तो इस तरह की वेराइटीज़ यहाँ पे लगाना मैं समझता हूँ कि ठीक नहीं होगा। और अब हम गाला में भी सेम अर्ली कलर से लेट कलर की तरफ जाते हैं। तो ये सबसे अर्ली कलर जो गाला है वो डार्क बैरन और फेंजम गाला है। इस वक्त डार्क बैरन गाला काफ़ी डार्क कलर इसमें आ गया है। ये फेंजम गाला है। ये सबसे हाई कलर वेराइटीज़ है ये दोनों, जितने भी गालाज अभी तक इंपोर्ट हुए इंडिया के लिए सबसे हाई कलर स्टेन है डार्क बैरन और फेंजम गाला। और यहाँ पे जिस हाइट से सेब लगना स्टार्ट होता है लगभग 3000 के एलिवेशन पे, तो ये जो सबसे हाई कलर स्टेन्स है, क्योंकि 3000 पे कलर का आना काफ़ी टफ होता है, तो ये वेराइटीज़ आप वहाँ पे लगा सकते हैं। और ये डार्क बैरन और फेंजम के बाद जो हाई कलर है जो उसके बाद तैयार होता है वो है मैमा गाला सोलह तीन सौ सोलह। ये आप देख सकते हैं क्लियरली फ़र्क, वो दोनों बहुत डार्क हो चुके हैं, जबकि इसमें अभी थोड़ा सा लाइट कलर है और साइज़ उन दोनों से थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि हल्का सा लेट कलर है। और इसके बाद जो तैयार होता है वो है शनिगा शनिको रेड गाला। तो ये है शनिको रेड गाला, मैमा गाला से लगभग छः सात दिन का फ़र्क है इसके कलर डेवलपमेंट में।
इसमें हल्का सा भी लाइट है। इसका साइज़ काफ़ी अच्छा बनता है भी लगभग 20-25 दिन है harvesting के लिए। शनिगा शनिको रेड गाला। और इसका ही एक दूसरा स्टेन है शनिगा शनिको गाला, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, वो इससे थोड़ा सा लेट कलर है। शनिगा शनिको गाला, शनिगा शनिको रेड थोड़ा सा हाई कलर है और इसका जो कलर डेवलपमेंट है वो इससे हल्का सा कम है, ये आप देखिए। और साइज़ इसमें अच्छा जाता है, थोड़ा हाइट तक आप इसको ले जा सकते हैं। शनिगा शनिको गाला। और ये फ़ैन प्लस गाला है, इन सबसे हल्का सा लेट कलर और एक स्ट्रिप्ड कलर वेराइटी है और साइज़ अच्छा इसमें आ जाता है। अभी harvesting के लिए काफ़ी दिन है तो जो वैरायटी डार्क होनी स्टार्ट हो गई है उसके साइज़ अब रुक जाएगा और जो वैरायटी जिसमें अभी कलर डेवलपमेंट अभी कम है स्टेज पे, ये लास्ट तक इसमें साइज़ बनता जाएगा। तो लास्ट में एक अच्छा साइज़ इसमें भी आ जाता है फ़ैन प्लस गाला। ये फ़ैन शाइन गाला, कलर डेवलपमेंट में आप क्लियरली फ़र्क देख सकते हैं। बाकी गाला से थोड़ा सा पीछे है कलर में, बाकी साइज़ इसमें लास्ट में कितना बनता है तो मैं लास्ट में इसके ऊपर एक वीडियो ज़रूर डालूंगा। और ये बिग बक्स गाला है, ये फर्स्ट ईयर सैंपल है इसका, इस साल ही ये प्लांट्स प्लांट हुए हैं और हमने खुद इंपोर्ट किए। तो नेट पे इस पर जितने भी फ्रूट्स हम डाउनलोड कर रहे थे उसमें रस्टिंग थी, तो ये आप देख सकते हैं इसमें कोई किसी भी तरह की कोई रस्टिंग नहीं है। रस्टिंग हमारी प्रैक्टिसेस पे डिपेंड करती है, रस्टिंग ऐसा नहीं है कि इसमें आती नहीं है, आ सकती है, किसी भी वैरायटी में आ जाती है। और ये जो अंदर ही आपको दिख रही है स्प्रे की दवाई है, इसका फर्स्ट ईयर सैंपल है, तो इसके बारे में मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा अभी। और ये गोल्डन का स्टेन है, गोल्ड चीफ। आपके ऑर्चर्ड में thirty two thirty three percent pollination होना चाहिए, जिसमें कि दो या तीन पॉलिनेटर्स लगाने ज़रूरी होते हैं। गोल्डन मैमा एक नॉर्मल सा गोल्डन है ये भी, एक तरफ से हल्का सा harvesting टाइम पे ये हल्का सा ब्राउन हो जाता है, जो कि गोल्ड चीफ जो इससे पहले दिखाया था वो एक साइड से लाल और थोड़ा लॉन्गेटेड है। गोल्डन पारसी, ये जितनी भी वैरायटीज़ मैंने आपको दिखाई ये सारी हमारी कमर्शियल यूज़ के लिए हम इन वैरायटीज़ को अलग अलग एलिवेशंस के लिए लगा सकते हैं। ये सारी हमारी सेल्फ इंपोर्टेड वैरायटीज़ है और ओरिजिनली उन नर्सरी से इंपोर्ट हुई है यूरोप से जिनके पास इसका पेटेंट है। इसके अलावा कुछ और वैरायटीज़ यहाँ पे मेरे पास लगी हुई है, लगभग फोर्टी प्लस वैरायटीज़ टोटल यहाँ पे है। तो इसमें कुछ वैरायटीज़ ऐसी है जो हमारे काम की नहीं है या फिर आपका जो कमर्शियल यूज़ के लिए अगर हम उनको लगाए तो वो इतने ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं होगी, क्योंकि उनमें कलर ज़्यादा हाई कलर नहीं है, क्योंकि यहाँ की मार्केट के हिसाब से हमारे को हाई कलर स्टेन्स पे ज़्यादा जाना चाहिए। इसमें किसी भी वैरायटी का किसी भी चीज़ का कोई प्रमोशन नहीं है, जो जेन्युइन जो फ़र्क है वैरायटीज़ में वो मैंने आप लोगों के सामने रखने की कोशिश की है। धन्यवाद।